दोस्तों स्वागत है आपका ट्राइब से इसके एको नहीं वीडियो में मैं हूँ आपका दोस्त अमित दोस्तों ठंड के दिनों में क्या आपने नोटिस किया है कि आपकी कार में से धुआ निकलता है अगर आपकी कार में से धुआ निकल रहा है तो यह बहुत अच्छा संकेत नहीं है और अगर समय रहते इस चीज़ को हमने नोटिस नहीं करा और इसको ठीक नहीं करा तो लंबे समय में कुछी टाइम बाद आपको इसा लगेगा कि आपकी गाड़ी में बड़ा खर्चा आने वाला है या आ चुका है और जब तक आपको पता चलेगा आपकी गाड़ी खर्चा निकाल चुकी होगी हाला कि मैं आपको बता दूँ गाड़ी में से धुआ निकलना कई रीजन की वज़े से हो सकता है जैसे ठंड का समया भी चालू हो गया है ठंड के दिनों में भी हमारी गाड़ी में से थोड़ा धुआ निकलता है लेकिन लगातार वो दुवा निकलना वो एक बड़ी मुसीबत का संकेत है या फिर एक बड़ी खामी का संकेत है आपके इंजन में प्रॉब्लम है अब कौन-कौन से तरह के दुवे निकलते हैं आपकी गाड़ी में उसके बारे में हम पहले समझते हैं और उसको किस तरह से हम समाल सकते हैं या अल्ली स्टेज में हम उस चीज को ठीक कर सकते हैं ताकि हमारा बड़ा खर्चा ना हो जाए तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो बेसिकली तीन तरह के धुए निकलते हैं सबसे पहला काला दुआ, दूसरा वाइट दुआ, और तीसरा जो वाइट और जो ब्लेक का कॉम्बिनेशन हलका सा नीला पन का जो दुआ होता है यह तीन तरह के धुए निकलते हैं और तीनों अलग-अलग कंडिशन में निकलते हैं हम सबसे पहले समझते हैं, हमारी गाड़ी में से काला दुआ, क्यों निकलता है दोसरो जनरली यह दुआ, एक कॉमन दुआ है, जब आपनी गाड़ी स्टार्ट करते हो, पेट्रोल या डीजल, कोई सी भी गाड़ी हो हलका सा काला दुआ, जरूर निकलता है, यह सामान यह है, लेकिन लंबे समय तक काला दुआ निकल रहा है, मतलब कुछ न कुछ प्रॉब्लम है और generally ये problem क्यों होती है आपके engine में combustion प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रहा है एक reason ये भी है या फिर fuel और air का proper mixture हो करके जो combination set किया हो रहे था company ने उसके हिसाब से थोड़ा उपा नीचे fuel जा रहा है या फिर air जा रही है उसकी वज़े से भी आपकी गाड़ी में से काला निकल सकता है और इसका एक सबसे बड़ा reason ये भी हो सकता है कि जहां से आप fuel डलवा रहे हो हो सकता है वो fuel में ही problem है वो fuel ही मिलावटी हो उसकी करण भी आपकी गाड़ी काला दुआ छोड़ने लगती है पेट्रोल कारों में खराब plug और ignition coil की वज़े से भी ये problem होती है और डीजल हो या पेट्रोल हो और अगर आपके पास डीजल कार है तो उसको proper maintain करके चलें आप proper उसकी servicing कराते रहें तो ये problem होगी नहीं वैसे ठंड हो या गर्मी हो डीजल कार जो होती है उसमें काला दुआ तो निकलता है लेकिन अगर कुछ हद से ज्यादा निकल रहा है तो उस समय आपको mechanic के पास अपनी गाड़ी को लेकर के जाना चाहिए छोटी मोटी चीज़ें ये ठीक हो सकती है local mechanic आराम से इस चीज़ को ठीक कर सकता है सफेद दुए का निकलना दोस्तो ये भी एक सामान ने दुआ है जनरल किसी भी गाड़ी में ये चीज हो सकती है लेकिन अगर ये लगातार हो रही है तो इसका एक मुख के रीजन ये हो सकता है कि आपकी जो गेस किट है उसमें कुछ ना कुछ लिकेज है जिसकी वज़े से आपकी गाड़ी का combustion प्रॉपर नहीं हो पा रहा है और वहाँ पर हो सकता है आपका जो coolant है उसका mixture आपके engine में जा रहा तो ये सफेद दुए निकलना आपकी गाड़ी में से बन हो सकता है जब आपकी कार में से निकलने लगे नीला दुए दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बता है नीला दुए मतलब वाइट दुए और ब्लेक दुए का combination हलका सा नीला पन आता है बेसिकली ये क्यों होता ह बेसिकली दोस्तों ये तब होता है जब आपका engine oil को consume करने लगता है जिससे आपकी गाड़ी नीले कलर का दुए निकलने लगती है अगर इस तरह का दुए आपकी गाड़ी में से निकल रहा है तो ये बहुत ही जादा alarming है और इसको आपको तुरंट से तुरंट ठीक कर दे और अगर लगातार ये दुए आपकी गाड़ी में से निकलता रहा तो आपका engine seize भी हो सकता है क्योंकि उसका engine oil आपका engine है उसको consume करते जा रहा है उसका level कम होते जाएगा और एक AC stage आजाएगी जब आपके engine में oil बिलकुल नहीं बचेगा और उस समय आपका engine बहुत जड़ार अलार्मिंग धुआ यह है अगर आपको इसा लग रहा है कि आपकी गाड़ी में से नीला दुआ लगातार निकल रहा है जैसे start करते हैं थोड़ा बहुत निकलता है कुछ समय चलाते हैं एक दो मिनिट चलाते तब भी निकलता लेकिन अगर लगाता निकल रहा है तो बहुत ज़ादा जरूरी है कि आपको इस चीज को ठीक करा देना है एंजन ओइल का लेवल चेक करें आपको पता चलेगा कि एंजन ओइल कितना कम हो गया है अपने लेवल से वहाँ पर आप रिफिल करा लोगे- लेकिन आपको इसकी जड़ पकड़ना बहुत ज़ादा आप इसको सही डंग से काम करवाएंगे, सर्विस कराएंगे, ये चीज ठीक हो सकती है, इसको ठीक कराने के बाद आप अपनी गाड़ी चलाएं तो जादा अच्छा है, तो आपकी गाड़ी में कम खर्चा आएगा, और अगर लंबे समय तक ये कंटिन्यू रहता है, तो आप आपको जिसा मैंने बताया, लंबा खर्चा हो जाया, इंजन सीज हो गया, तो आपका एक लाक रुपे, देड़ लाक रुपे तक भी खर्चा जा सकता है, तो दोस्तों ये तीन तरह के दुएं आपकी गाड़ी में से आ रहे हैं, तो जरूर इस पर ध्यान दीजिए, लंब से हट कर कुछ इस तरह के वीडियो भी बना रहा हूं, ताकि आप अवेर हो सको, अपनी गाड़ी को ले करके उसकी केर अच्छे से कर सको, क्योंकि गाड़ी हमारा बहुत साथ देती है, तो हमें भी हमारी गाड़ी का साथ देना चाहिए, उमीद है दोस्तों आपको वीडि लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के आशे करें, चैनल पर नहीं होते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ से आथ बिल आइकन को प्रेस करना ना भूले, ताकि इस तरह के इन्फोर्मेटिव वीडियो आप तक पोस्तर है, तो चले दोस्तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सेसे फिन, गुट बाई